हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में आपके लिए एक ज़बरदस्त OPTION SELLING या फिर OPTION WRITING STRATEGY लेके आए हैं। और ये जो OPTION SELLING या फिर OPTION WRITING STRATEGY है, इसमें आपका एक्यूरेसी लेवल भी काफ़ी ज़्यादा हाई है। तो अगर आपको एक परफेक्ट OPTION SELLING STRATEGY चाहिए जिसका एक्यूरेसी लेवल हाई हो, तो आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहना। उससे पहले मैं आपको एक कॉन्सेप्ट भी समझाने की कोशिश करूंगा कि क्यों स्टॉक मार्केट में ऑप्शन सेलर को ऑटोमेटिक एडवांटेज मिल जाता है in comparison to options buyer. तो अगर आप OPTION WRITING करते हैं या फिर ऑप्शन सेल करते हैं तो आपको ये कॉन्सेप्ट आना चाहिए। और अगर आप ऑप्शंस बाइंग भी करते हैं फिर भी आपको ये कॉन्सेप्ट समझना चाहिए कि ऑप्शन सेलर को या फिर ऑप्शंस राइटर को कितना एडवांटेज मिलता है। उसके बाद अगर आप ऑप्शंस बाई करते हैं तो अपने ट्रेड के रिस्क रिवॉर्ड रेशियो को अच्छे से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे आपको चार्ट पे ले चल के OPTION SELLING STRATEGY के बारे में डिटेल से बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आपको दो पॉइंट ध्यान में रखना होता है। सबसे पहले हम उन दो पॉइंट के ऊपर बात कर लेते हैं, फिर हम चार्ट पे आएंगे और OPTION SELLING STRATEGY को डिटेल से समझेंगे। तो आज जो हम OPTION SELLING STRATEGY के ऊपर बात करने जा रहे हैं, देख सकते हैं इसमें आपको दो पॉइंट ध्यान में रखना होता है। सबसे पहला पॉइंट क्या है कि आपको प्रीवियस वीक के हाई एंड लो को मार्क करना रहता है। सबसे पहले प्रीवियस वीक के हाई एंड लो को यहाँ पे आपको चार्ट पे मार्क करना है। चार्ट पे ले चल के ये दोनों पॉइंट को अच्छे से एक्सप्लेन करके बताऊंगा, तब आपको और क्लियरिटी से समझ में आ जाएगा। दूसरा पॉइंट है कि यहाँ पे हम एक इंडिकेटर यूज करें जो कि है टेक्निकल इंडिकेटर, और ये बहुत पावरफुल टेक्निकल इंडिकेटर है जिसका नाम है बॉलिंजर बैंड। तो बॉलिंजर बैंड की मदद से हम क्या करेंगे, मार्केट के डायरेक्शन को फाइंड करने की कोशिश करेंगे और कुछ जो एडजस्टमेंट है वो हम बॉलिंजर बैंड की मदद से करेंगे। और जो प्रीवियस वीक के हाई एंड लो को मार्क करेंगे उसका क्या काम रहेगा, उसका काम रहेगा कि स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन, यानी हम कौन से स्ट्राइक प्राइस के ऑप्शंस को सेल करेंगे, कॉल साइड की तरफ पुट साइड की तरफ, वो हमें बताएगा प्रीवियस वीक का हाई एंड लो। तो दो इंपॉर्टेंट पॉइंट हमने लिया है, दोनों का अलग-अलग काम है, इसलिए हमने इन दो को कंसीडर किया, इन दो को लिया है। तो मैं आपको सिर्फ स्ट्रेटजी नहीं बताने जा रहा हूँ, स्ट्रेटजी के पीछे लॉजिक भी बताने जा रहा हूँ, ताकि आपको ये भी समझ आए कि हम जो भी कुछ यहाँ पे कंसीडर कर रहे हैं, जो भी कुछ पॉइंट ले रहे हैं, वो क्यों ले रहे हैं, वो भी आपको समझ में आना चाहिए, तब जाके आपको स्ट्रेटजी एकदम क्लियर दिमाग में घुसेगा। अब यहाँ पे देखिए निफ्टी का आपका ये आवरली चार्ट है। अब यहाँ पे हम आवरली चार्ट लिए, आप यहाँ पे कोई भी टाइम फ्रेम यूज कर सकते हो। क्यों यूज कर सकते हो? क्योंकि यहाँ पे हम प्रीवियस वीक के हाई एंड लो को मार्क कर रहे हैं। चाहे आप पाँच मिनट जाओ, तीस मिनट जाओ, एक घंटे जाओ, एक दिन जाओ, एक वीक जाओ, प्रीवियस वीक का जो हाई रहेगा वो हाई सब में रहेगा, सेम हाई रहेगा, हाई में कोई चेंजेस नहीं होगा, इसलिए हम कोई भी टाइम फ्रेम यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर आप आवरली या फिर उससे ज़्यादा ऊपर टाइम फ्रेम यूज करेंगे तो फिर आपको बॉलिंजर बैंड का जो एक्यूरेसी लेवल है वो थोड़ा सा इंक्रीज होता हुआ दिखेगा। इसलिए आप कोशिश कीजिए कि आवरली या फिर मैक्सिमम थर्टी मिनट तक जा सकते हैं, उससे नीचे जाने की कोशिश ना करें।
तो यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करेंगे, बॉलिंजर बैंड से मार्केट के डायरेक्शन को फाइंड करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ से पहले देखिए मार्केट का डायरेक्शन आपका नीचे की तरफ था, लेकिन इसके बाद मार्केट का डायरेक्शन आपका एक रेंज पकड़ लिया, रेंज में मूव कर रहा है। तो यहाँ पे मार्केट का डायरेक्शन कैसा है, मार्केट का डायरेक्शन आपका रेंज बाउंड है। तो मार्केट का डायरेक्शन क्लियर हो गया और यही परफेक्ट टाइम रहता है जब ऑप्शन सेलर को प्रॉफिट होता है। जब मार्केट आपका रेंज बाउंड है तो यहाँ पे आपके कॉल राइटर्स यानी जो लोग कॉल OPTION SELL करते हैं उनको भी प्रॉफिट होता है और जो लोग पुट OPTION SELL करते हैं उनको भी प्रॉफिट होता है। यानी यहाँ पे कॉल राइटर्स और पुट राइटर्स को दोनों को यहाँ पे प्रॉफिट होता है और ये सूटेबल रहता है। इसलिए आप देखोगे अगर आप मार्केट को एनालाइज करो, ओवरव्यू करो, कोरोना के बाद छोड़ के अगर आप लास्ट पाँच साल या दस साल का मार्केट को एनालाइज करोगे तो आपको 70 टू 80% टाइम्स मार्केट आपका एक रेंज के बीच में मूव करता हुआ दिखेगा। ब्रेकआउट मार्केट में आता है, मार्केट अपसाइड डाउन साइड जाता है, लेकिन most of the time 60 to 70% market आपको एक पर्टिकुलर रेंज में ही मूव करता हुआ दिखेगा। ये इसलिए मूव करता है क्योंकि सेलर्स उस टाइम पे ज़्यादा प्रॉफिट बना पाते हैं। तो यहाँ पे मैंने आपको एक चीज़ बताया था कि मार्केट का डायरेक्शन हमने फाइंड कर लिया। अब यहाँ पे हम प्रीवियस वीक के हाई एंड लो को इजीली मार्क कर सकते हैं, वो आप देख भी सकते हैं। उससे पहले जो मैं आपको एक कॉन्सेप्ट समझाने जा रहा हूँ वो आपको समझना है कि हमारे मार्केट का क्या डायरेक्शन होता है। बहुत सारे लोग बोलेंगे कि अपसाइड और डाउन साइड दो डायरेक्शन होता है, नहीं, तीसरा डायरेक्शन भी होता है। यहाँ पे आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ। मार्केट का डायरेक्शन आपका एक अपसाइड की तरफ होता है, दूसरा होता है आपका डाउन साइड की तरफ, और तीसरा होता है रेंज बाउंड, जो अभी आपको यहाँ पे बॉलिंजर बैंड में देखने को मिल रहा है। तो मार्केट का तीन डायरेक्शन होता है। अब यहाँ पे जो ऑप्शंस राइटर होते हैं, जो ऑप्शंस को सेल करते हैं, उनको यहाँ पे ऑटोमेटिक एडवांटेज क्यों मिलता है, कैसे मिलता है, यहाँ पे समझने की कोशिश कीजिएगा। ये कॉन्सेप्ट थोड़ा समझने वाला है और ये कॉन्सेप्ट आपको बहुत कम जगह बताया जाएगा। बहुत सारे जगहों पे ये कॉन्सेप्ट पैसे लेके बताए जाते हैं, यहाँ पे आपको फ्री में बता रहा हूँ। ये कॉन्सेप्ट आपको समझना है और यही कॉन्सेप्ट आपको बताएगा कि ऑप्शंस बायर और ऑप्शन सेलर्स में क्या डिफरेंस है। और अगर आप ऑप्शंस बाय करते हैं तो भी आपको ये कॉन्सेप्ट समझना है क्योंकि ये आपको रिस्क कैलकुलेट करने में मदद करेगा। तो सपोज that यहाँ पे हम एक एग्जांपल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। मार्केट अभी आपका है 17,100 करीब, तो यहाँ पे आप प्राइस देख सकते हैं। तो मार्केट अभी आपका 17,100 के लेवल पे है। अगर यहाँ पे हमने 17,500 का कॉल ऑप्शंस क्या किया है, सेल किया है, यानी 17,500 का कॉल ऑप्शंस राइट किया। अब अगर क्या होगा, हमें नुकसान कब होगा, मार्केट अगर 17,500 के लेवल से ऊपर जाएगा, इसमें आप प्रीमियम भी ऐड कर लीजिए, अभी प्रीमियम तीस रुपये करीब है, यानी आप यहाँ पे 17,530 कर दीजिए, यानी मार्केट 17,530 के लेवल से ऊपर जाएगा तभी यहाँ पे मुझे क्या होगा, लॉस होगा। उसके अलावा यहाँ पे मुझे प्रॉफिट होगा। यानी मार्केट अगर नीचे में रहा फिर भी यहाँ पे मुझे क्या होगा, प्रॉफिट ही होगा। अगर मार्केट रेंज बाउंड रहा तो भी यहाँ पे मेरा क्या होगा, तो भी यहाँ पे मुझे प्रॉफिट होगा। यानी जो मार्केट का तीन डायरेक्शन है उसमें से दो से में मुझे एग्जैक्ट क्लियर कट प्रॉफिट मिल रहा, कोई डाउट नहीं है।
अब अगर मार्केट आपका ऊपर जाता है, ठीक है, यहाँ से अगर आपका मार्केट 400 पॉइंट ऊपर चला जाता है और एक्सपायरी आपका सत्रह पाँच सौ, पाँच सौ बीस या पाँच सौ दस के लेवल पे होता है, फिर भी यहाँ पे मुझे क्या होगा, थोड़ा बहुत प्रॉफिट ही होगा। अगर प्रॉफिट नहीं भी होता तो क्या होगा, एटलीस्ट मुझे यहाँ पे लॉस नहीं होगा। यानी मेरा व्यू क्या था, मार्केट यहाँ से नीचे जाएगा, लेकिन मार्केट मेरे अगेंस्ट आया, छोटा मोटा नहीं, मेरे अगेंस्ट कितना आया, 400 पॉइंट मेरे अगेंस्ट आया, फिर भी यहाँ पे मुझे लॉस नहीं दे रहा, क्योंकि मार्केट ऊपर आने में टाइम लगा दिया। अगर मार्केट मेरे अगेंस्ट जाता, वो भी जल्दी जाना पड़ेगा, तब जाके यहाँ पे मुझे नुकसान होगा। तो इस कंडीशन में भी मेरा यहाँ पे प्रॉफिट हो रहा है। यानी मार्केट का जो तीन डायरेक्शन है उसमें से आप बोल सकते हैं कि राइटर्स को 2.5 डायरेक्शन यानी टू एंड हाफ डायरेक्शन में राइटर्स को प्रॉफिट होता है। अब बायर्स का कंडीशन ले लेते हैं। सत्रह पाँच सौ पे आपने बाई किया कॉल को, आपको प्रॉफिट कब होगा, इसमें प्रीमियम ऐड कर दीजिए, यानी सत्रह पाँच सौ तीस के ऊपर अगर मार्केट जाता तब आपको प्रॉफिट होगा। अब आपके फेवर में मार्केट 400 पॉइंट मूव किया है, ठीक है, और एक्सपायर आपका सत्रह पाँच सौ या पाँच सौ तीस पे दे दिया, फिर भी यहाँ पे आपको कोई प्रॉफिट नहीं होगा, थोड़ा बहुत आपको लॉस ही होगा। मार्केट आपके फेवर में थोड़ा बहुत मूव नहीं किया, 400 पॉइंट का मूवमेंट दिखाया, लेकिन मूवमेंट दिखाने में टाइम लगा दिया है, तो मार्केट आपके फेवर में जाते हुए भी आपको प्रॉफिट नहीं दे रहा, जबकि राइटर्स के मार्केट अगेंस्ट जा रहा फिर भी प्रॉफिट दे रहा। इसलिए आपका यहाँ पे प्रॉफिट के जो चांसेस हैं वो मैंने आधा परसेंट रखा है, यानी अगर हम ओवरऑल कैलकुलेट करें हंड्रेड परसेंट में से तो आपको सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट चांस रहता है कि कौन प्रॉफिट बनाएगा, ऑप्शंस राइटर यानी ऑप्शन जो सेल करता है वो प्रॉफिट बनाएगा। सिर्फ आपका यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट के करीब चांस रहता है कि ऑप्शंस बायर पैसा बनाएंगे। इसलिए यहाँ पे आपको ऑप्शंस राइटर को ऑटोमेटिक आपको बेनिफिट मिलता हुआ दिख सकता है। सेम आप पुट साइड की तरफ भी ये चीज़ काम करके देख सकते हैं। ये अगर आप सोचोगे, कैलकुलेट करके देखोगे, तब आपको समझ में आएगा जिसके पास ज़्यादा पैसा रहता है वो राइटिंग के पीछे क्यों भागता, वो क्यों कॉल ऑप्शंस या पुट ऑप्शंस बाई करना प्रेफर नहीं करता। ये कॉन्सेप्ट भी जरूरी था, इसलिए मैंने यहाँ पे आपको बताया। अब यहाँ पे मैंने बॉलिंजर बैंड के डायरेक्शन को फाइंड कर लिया, रेंज बाउंड था। अब दूसरा पॉइंट क्या था, प्रीवियस वीक के हाई एंड लो को मार्क करना। अभी ये वीक खत्म हुआ है तो इसका हाईएस्ट पॉइंट ये रहा। हाईएस्ट पॉइंट हमारा क्या बन जाएगा, रेसिस्टेंस बन जाएगा। लोएस्ट पॉइंट की बात करें तो ये हमारा लोएस्ट पॉइंट बन जाएगा 16,900। ये हमारा क्या बन जाएगा, ये हमारा यहाँ पे सपोर्ट बन जाएगा। और ऊपर जो लेवल था वो मेरा था लगभग 17,400। यहाँ पे हम राउंड फिगर ले रहे हैं, 20-25 पॉइंट ऊपर नीचे हो सकता है, उसमें आप घबराने वाली बात नहीं है। ये नहीं बोलना कि सर आपने 20-25 पॉइंट ऊपर ले लिया, यहाँ पे हम राउंड फिगर में जा रहे हैं। अब देखिए अब मार्केट का सेंटिमेंट क्या है अभी? अभी अगर आपको मार्केट का कोई एक सेंटिमेंट या फिर एक डायरेक्शन बताने के लिए बोलेगा तो क्या होगा? मार्केट रेंज बाउंड वाले ही है, लेकिन सेंटिमेंट या फिर जो ट्रेंड है वो स्लाइटली निगेटिव साइड की तरफ है। और यहाँ पे आपको बॉलिंजर बैंड का यहाँ पे आपको तीन लाइन भी दिख रहा होगा। सबसे नीचे का लाइन जो व्हाइट लाइन आपको दिख रहा है वो बॉलिंजर बैंड का लोअर बैंड है, जिसको हम एल बी से डिनोट कर देते हैं। ये जो येलो लाइन है ये आपका मिड बैंड है, जिसको हम एम बी से डिनोट कर देते हैं, और ऊपर वाला जो व्हाइट लाइन है वो आपका अपर बैंड है, जिसको हम यू बी से डिनोट कर देते हैं। ये तीनों लाइन का अलग अलग इंपॉर्टेंस है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे हम सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल को हमने आइडेंटिफाई कर लिया। ये क्लियर है, इसको मैं क्लियर कर देता हूँ ताकि बोर्ड मेरा क्लीन रहे। हमने मार्केट के डायरेक्शन को देख लिया, जो सेंटिमेंट था वो देख लिया। अब यहाँ पे देखिए ये जो मिड लाइन है ये बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। अगर प्राइस इस मिड लाइन के नीचे है, ये भी बता रहा है कि सेंटिमेंट थोड़ा सा नीचे साइड की तरफ हमें यहाँ पे दिख रहा है। तो अब अगर प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ है तो आप क्या करोगे, आपको सेल करना है, तो यहाँ पे आप क्या करोगे, कॉल ऑप्शंस यहाँ पे सेल करना ज़्यादा प्रेफर करोगे। तो बॉलिंजर बैंड की मदद से हमने ये डिसाइड कर लिया कि हमें क्या करना है, हमें कॉल ऑप्शन सेल करना है। अब मैंने आपको क्या बताया था, स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन किसके बेसिस पे करेंगे, प्रीवियस बिग के हाई एंड लो के बेसिस पे करेंगे। तो यहाँ पे हम कॉल ऑप्शन सेल करें, फोकस किस पे रहेगा, हाई पे रहेगा। हाई बना था लगभग 17,400 करीब, जो कि आज ही यानी 29 अप्रैल को ही बना था। तो यहाँ पे अब हमें कॉल ऑप्शन राइटिंग करना था। हमारे पास दो ऑप्शन है, सत्रह चार सौ पचास अगर आप थोड़ा रिस्क लेने को तैयार है तो, और सेफ जाना चाहते हैं तो सत्रह पाँच सौ। सत्रह पाँच सौ प्रीमियम कम मिलेगा, दोनों में से कोई एक आप कॉल ऑप्शन राइट कर सकते हो। ठीक है, जो भी आपको मन करे वो राइट कर सकते हैं, यानी जिस लेवल पर रेजिस्टेंस लेवल है वहाँ से आप 50 पॉइंट या 100 पॉइंट ऊपर वाला कॉल ऑप्शंस राइट कर सकते हो। हम थोड़ा ऊपर वाला क्यों राइट कर रहे हैं, उसके पीछे भी लॉजिक है, वो आपको लास्ट में समझ में आएगा। सारा कुछ अभी बता दूंगा तो खिचड़ी बन जाएगा, एक एक करके समझने की कोशिश कीजिए। यहाँ तक का कॉन्सेप्ट क्लियर है। मार्केट का सेंटिमेंट निगेटिव था, कॉल ऑप्शन सेल किया, स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन हाई के बेसिस पे हमने कर लिया। अब यहाँ पे क्या होगा, अब यहाँ पे बॉलिंजर बैंड का तीन लाइन है, तीनों लाइन का इंपॉर्टेंस समझिए। अब अगर प्राइस आपका ऊपर की तरफ निकलता है, ठीक है, और क्लोजिंग आपका इसके ऊपर देता है, यानी मिड लाइन है इसके ऊपर देता है। हमें सबसे पहले देखना है क्लोजिंग हमें कब चाहिए, मिड लाइन के ऊपर चाहिए। क्लोजिंग के बाद हमें चाहिए कम से कम एक या दो कैंडल और आवरली चार्ट वाला इस लाइन के ऊपर। तो ऐसे में एटलीस्ट हमें तीन कैंडल इस लाइन के ऊपर चाहिए, एक क्लोजिंग वाला कैंडल, या उसके बाद नेक्स्ट डे अगर मार्केट इसके ऊपर ओपन हुआ और एक दो कैंडल इसके ऊपर टिका है तो, उससे ज़्यादा हो जाए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। क्लोजिंग हमें लाइन के ऊपर चाहिए, क्लोजिंग के बाद नेक्स्ट डे जो मार्केट ओपन होगा उसके बाद एक दो कैंडल इसके ऊपर चाहिए। अगर ऐसा हुआ तो यहाँ पे हमने क्या किया था, 17,500 के कॉल ऑप्शंस को सेल किया था। सपोज कर लेते हैं हमने यही लिया सेफ्टी के लिए। तो इसके ऊपर निकलते ही हम क्या करेंगे, हम यहाँ से थोड़ा सा ऊपर सत्रह छः सौ के कॉल ऑप्शंस को क्या करेंगे, सेल नहीं करेंगे, यहाँ पे हम बाई करेंगे। बाई क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हम सेफ्टी के लिए जा रहे हैं। अब इसका जो प्रीमियम है वो आपको तीस रुपये करीब है, जबकि इसका प्रीमियम आपको लगेगा पंद्रह रुपये करीब। यानी यहाँ पे मुझे जो प्रॉफिट तीस पॉइंट का होता वो प्रॉफिट अब मुझे आधा होगा, यानी पंद्रह पॉइंट का प्रॉफिट होगा। लेकिन अगर मार्केट ऊपर निकलता है तो ये कॉल ऑप्शंस मुझे जो लॉस हो सकता है वो लॉस को थोड़ा बहुत मिनिमाइज करेगा, या नहीं तो लॉस को कवर करने का काम भी करेगा। तो पहला चीज़ ये है कि अगर बॉलिंजर बैंड का जो मिड लाइन है उसके ऊपर निकलता है, क्लोजिंग देता है, उसके बाद दो कैंडल उसके ऊपर टिक जाता है, तो यहाँ पे हम पहला काम ये करेंगे। अब उसके बाद आपको ये वाला अपर बैंड भी दिख रहा होगा जिसको हम यूबी से डिनोट किया था। अब अगर प्राइस इसके ऊपर निकलता है, क्लोजिंग इसके ऊपर दे देता है, यहाँ पे हम ज़्यादा वेट नहीं करेंगे। क्लोजिंग अगर हमें इसके ऊपर मिल गया, ठीक है, फिर अगले दिन मार्केट अगर इसके ऊपर ओपन हुआ तो ओपन होते ही क्या करेंगे, यहाँ पे जो हमने कॉल ऑप्शन सेल किया था सत्रह पाँच सौ का, इसको सबसे पहले यहाँ पे हम हटा देंगे, ठीक है, एक पोजीशंस मेरा हटेगा। उसके अलावा चाहो तो आप सत्रह छः सौ कॉल ऑप्शंस को एक और क्वांटिटी बाई कर दो, या नहीं तो आप सत्रह छः सौ पचास के कॉल ऑप्शंस को वापस से एक बार और आप बाई कर लो। दोनों कॉन्सेप्ट समझना, इसके ऊपर क्लोजिंग दिया, दो कैंडल टिका, तो हम एक कॉल ऑप्शंस बाई कर लिए for safety reason. White line के ऊपर निकला, क्लोजिंग दिया, अगले दिन कैंडल इसके ऊपर ओपन हुआ, तो क्या करेंगे, राइटर वाले को हटाएंगे, यानी जो हमने कॉल ऑप्शन सेल किया उसको हटाएंगे और उसके जगह पे एक और कॉल ऑप्शन यहाँ पे हम बाई कर लेंगे। इधर आप सेम स्ट्राइक प्राइस का बाई करो या उससे ऊपर बाई करो। ये हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इसके ऊपर क्लोजिंग देने का मतलब है कि मार्केट यहाँ से अपसाइड का मोमेंटम पकड़ेगा, उसके बाद जो थोड़ा बहुत मुझे लॉस हुआ होगा वो लॉस ये दोनों कवर करके मुझे दे देगा। ये कॉन्सेप्ट है, ये कॉन्सेप्ट आपको समझना और इसके बेसिस पे अगर आप ट्रेड लोगे तो अपने ट्रेड को प्रॉफिटेबल बना सकते हो। चलिए लास्ट वीक का हम यहाँ पे एनालाइज कर लेते हैं कि इसके बेसिस पे अगर हमने ट्रेड लिया होता तो क्या कुछ होता। सिमिलरली आप नीचे साइड की तरफ भी जा सकते हो, अगर मार्केट आपका रेंज बाउंड है तो यहाँ पे आप सोलह आठ सौ के पुट ऑप्शंस को भी आप सेल कर सकते थे सेम सिचुएशन में। लेकिन अब क्या हुआ, आपका प्राइस जो मिड लाइन है उसके नीचे आ गया, तो पुट अगर हम सेल कर रहे हैं तो मिड लाइन के नीचे आते ही हम क्या हो जाएंगे, सुपर एक्टिव हो जाएंगे। उसके बाद मंडे को अगर मार्केट यहाँ पे ओपन होता और एक और कैंडल इसके नीचे ही टिक जाता है तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे एक और पुट ऑप्शंस बाई करना पड़ेगा और इस लाइन को ब्रेक करके अगर प्राइस नीचे आता है तो हम क्या करेंगे, फिर जो हमने पुट ऑप्शन सेल किया उसको हटा के यहाँ पे हमें एक और पुट ऑप्शंस बाई करना पड़ेगा। तो अभी पुट सेल करना थोड़ा सा रिस्की है, इसलिए यहाँ पे हम ज़्यादा प्रेफर नहीं करेंगे क्योंकि डाउन साइड ओपन है और अप साइड लिमिटेड है, ये जो रेंज बाउंड मूव है इसमें। तो अब हम प्रीवियस वीक के मूव को समझने की कोशिश करते हैं। देखिए प्रीवियस वीक क्या हुआ, प्रीवियस वीक का हाईएस्ट पॉइंट ये रहा, यानी ये भी आपका लगभग 17,400 करीब ही है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, 17,500 के कॉल ऑप्शंस को सेल करना। तो यहाँ पे भी प्रीमियम आपका तीस रुपये करीब ही था, इसी के आसपास था, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, तो हमने राउंड फिगर में यही लिया। अब उसके बाद देखिए प्राइस आपका नीचे की तरफ गया, यानी इसके बाद हमने पोजीशंस लिया, प्राइस नीचे गया, हमें कोई टेंशन नहीं है, प्राइस आपका ऊपर इसके ऊपर निकला, क्लोजिंग इसके ऊपर दिया। उसके बाद हमने क्या बोला कि दो कैंडल हमें इसके ऊपर चाहिए था, इसके ऊपर दो कैंडल नहीं मिला तो हमें कोई घबराने वाली बात नहीं है, प्राइस हमारा नीचे ही ट्रेड कर रहा है, हम कुछ नहीं करेंगे, ये जो कॉल ऑप्शन सेल किया इसके साथ हम बने रहेंगे। अगला दो कैंडल यहाँ पे आ जाता तो इसको जगह पे हम एक और सत्रह छः सौ कॉल ऑप्शन बाई कर लेते, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। उसके बाद 28 अप्रैल को देखिए मार्केट ओपन हुआ और दो तीन कैंडल इसके ऊपर बना। 28 अप्रैल के आ गया मेरा एक्सपायरी आ गया, तो एक्सपायरी डे के दिन बॉलिंजर बैंड का कोई काम नहीं है, फिर बॉलिंजर बैंड को हम नहीं देखेंगे। फिर मन में क्वेश्चन होगा कि हम देखेंगे किसको, हमने क्या लिया प्रीवियस वीक के हाई एंड लो, वो कब काम आएगा, वो सिर्फ स्ट्राइक प्राइस के लिए छोड़ेंगे नहीं, उसका भी काम लेंगे, उसका काम आएगा एक्सपायरी डे के दिन। ये लेवल देखेंगे, अगर इस लेवल को प्राइस ब्रेक करता विथ कैंडल में वॉल्यूम है तो फिर हमारे पास क्या है, हमारे पास यहाँ पे मार्जिन है 100 पॉइंट का या 50 पॉइंट का। इसलिए मैंने आपको बोला कि हाई से आपको थोड़ा सा मार्जिन रखना है। मार्जिन कब काम आएगा, अगर एक्सपायरी डे के दिन मोमेंटम मार्केट में आता है, मार्केट अगर इस हाई को ब्रेक करके ऊपर निकलता है तो हम क्या करेंगे, एक आपका कॉल ऑप्शंस सत्रह छः सौ को बाई कर लेंगे। उसके बाद अगर ये आपके और ऊपर जा रहा है और स्ट्राइक प्राइस के करीब आ गया, यानी मेरे पास यहाँ पे 100 पॉइंट का मार्जिन है, अगर ये आपका नज़दीक आ गया यानी 20 से 25 पॉइंट जस्ट रह गया, तो हम समझेंगे कि मार्केट मोमेंटम है, फिर मार्केट और ऊपर की तरफ जाएगा, क्योंकि ये जो हाईएस्ट पॉइंट है इसको ब्रेक करके ऊपर निकला मतलब मार्केट मोमेंटम है। तो अगर थोड़ा सा बचेगा तो क्या करेंगे, एक्सपायरी डे के दिन ज़्यादा नुकसान नहीं होगा, थोड़ा बहुत आपको नुकसान होगा, तो ये कॉल ऑप्शंस को यहाँ पे हम हटाएंगे, फिर एक और कॉल ऑप्शंस यही का ऐड कर लेंगे, या नहीं तो इसके ऊपर का हम ऐड कर लेंगे। तो एक्सपायरी डे के दिन हमारा जो स्ट्रेटजी है वो थोड़ा सा अलग हो जाएगा, बाकी दिन बॉलिंजर बैंड का काम करेंगे, एक्सपायरी डे के दिन प्रीवियस वीक का जो हाई है या फिर लो है उसके बेसिस पे यहाँ पे हम काम करना ज़्यादा प्रेफर करेंगे। उम्मीद करते हैं ये जो कॉन्सेप्ट है वो आपको क्लियर समझ में आ गया होगा, और इसके बेसिस पे अगर आप ट्रेड लोगे तो आपका एक्यूरेसी थोड़ा सा इंक्रीज होगा। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन हो सकता है क्योंकि मार्केट से पैसा बनाना आसान नहीं है। अगर आपको पैसा बनाना है तो आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। मार्केट आपसे कुछ ना कुछ जरूर मांगेगा, आप अपना टाइम दो, आप अपना मेहनत दो मार्केट को, तो मार्केट आपको पैसा बना के देगा। तो अगर आप मार्केट को अपना मेहनत नहीं दोगे, अपना टाइम नहीं दोगे, तो मार्केट आपसे पैसा लेगा। मार्केट फ्री में कोई काम नहीं करता, कुछ ना कुछ चार्ज जरूर करता। पैसा दो, मेहनत दो या फिर टाइम दो, वो डिसाइड कर लो आप क्या करोगे। तो इसके बेसिस पे आप काम कर सकते हो, आप खुद से एनालाइज करो, पेपर ट्रेडिंग करो। डायरेक्ट कल से इसके बेसिस पे ट्रेडिंग करना मत स्टार्ट कर देना, सबसे पहले पेपर ट्रेडिंग कर लो। जो भी कुछ डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछो, फिर प्रॉपर आंसर मिलेगा। उसके बाद अगर आपको सही लगता है तो फिर आप लाइव ट्रेड कर सकते हो। सो उम्मीद करते हैं कि हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आगे हम और भी सेलिंग स्ट्रेटजी आपके लिए लाते रहेंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।